हेलो दोस्तों, welcome back to ShivajiHomeDesign। आज का जो हमारा प्लान है, इस प्लान की साइज है पचपन इंटू पैंतालीस फीट और ये गोवा के हिसाब से डिजाइन किया हुआ है प्लान है। जैसे कि आप देख पाओ इसका जो लुक है वो बहुत ज़बरदस्त लगता है गोवा के हिसाब से और ये पूरा प्लान ज़बरदस्त लगेगा आपको। अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दीजिए, हमारे जैसे कोई नई वीडियो आती है उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। और आपने अगर हमारे ओल्ड वीडियो नहीं देखे हैं तो वो भी देखिए, आपको वो भी बहुत पसंद आने वाले हैं। ओके, और ये जो इसका साइड व्यू है इस हिसाब से इसको वाइट एंड येलो के कॉम्बिनेशन में रखा है, जैसा कि दिखने में बहुत ज़बरदस्त लग रहा है। और इसके ग्राउंड फ्लोर पर क्या होगा और फर्स्ट फ्लोर के इंटीरियर दोनों आपको हम दिखाएंगे। ओके, और इसके ऊपर जो टेरिस है उसके ऊपर सन लाइट के लिए हमने ये रखा है। और अभी आपको इसका पूरा वॉक थ्रू बताएंगे। और अभी हम पहले एलिवेशन देख लेते हैं। इसको जो एलिवेशन का जो लुक है वो बहुत मस्त लग रहा है और वाइट येलो का कॉम्बिनेशन भी बहुत ज़बरदस्त है। और ये हमने चारों तरफ चार चार बालकनी रखी हैं, दो इधर और दो उधर बालकनी रखी हैं, जो ऊपर हम रूम के हिसाब से। और इसको आप देख सकते हो, आप इसको अपने घर के हिसाब से या फिर हॉस्टल के हिसाब से किस टाइप से यूज़ कर सकते हो। बट ये बहुत ज़बरदस्त प्लान है, पूरा प्लान ज़रूर देखें। ओके, ये अपना एंट्री हो जाएगी। एंट्री के लिए हमने ऊपर बालकनी का स्पेस बनाया और पोस्ट सेट किया है। और एंट्री होते ही आपका यहाँ पर लिविंग एरिया सेट हो जाएगा। ओके, और यहाँ पर हमको स्टेयरकेस भी इसके पास ही हमने सेट किया है। और इसी टाइप से हमारा जो स्टडी एरिया बनाया हमने इस साइड में, ये स्पेशल स्टडी एरिया भी हमने यहाँ पर क्रिएट किया है, क्योंकि जो हमारा ऑर्डर है उस हिसाब से ये पूरा प्लान डिजाइन हुआ है, इसलिए उनको यहाँ पर स्टडी रूम चाहिए, इसलिए ये पूरा स्टडी रूम हो गया और बाकी इसमें सारे रूम सेट हो जाएंगे। ओके, और आपको स्टडी रूम में भी एक टॉयलेट मिल जाएगा। ओके, और अब इसमें भी आपको विंडो मिल जाएंगे। वेंटिलेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, जिसमें चारों तरफ से हमने पूरा विंडो रखे हैं। और फर्नीचर ये सब ग्रीन का कॉम्बिनेशन है, जैसे कि आप देख रहे हो ग्रीन मस्त लग रहा है। और ये स्पेशली गोवा के हिसाब से इसीलिए ये वहाँ पर जिस टाइप से प्लान बनते हैं उस हिसाब से हमने डिजाइन किए इस प्लान को। और ये प्लान बहुत ज़बरदस्त है। और ये फर्स्ट बाथरूम हो जाएगा जो अपने स्टडी रूम के अंदर है। ओके, अभी हम चलते हैं वापस अपनी लॉबी में। स्टडी रूम और लॉबी के बीच में हमने ओपन रखा है पूरा एरिया और ये अपना पूरा हो जाएगा। यहाँ पर किचन ये सब रहेगा। और यहाँ पर जो तुलसी होती है वो अपने हॉल के बीचों बीच वो प्लान होगा पूरा। और ये यहाँ से टॉप के ऊपर ओपन रहेगा, जैसे ये अपना पर सेट हो जाएगा। और जो टॉप पर वो सेट होगा उसको हम ओपन विंडो ऑटोमेटिक विंडो वाला सेट करेंगे। हम चाहे तो नीचे से विंडो को ऑन ऑफ कर सकते हैं, ऊपर वाले टॉप वाले विंडो को। ओके, और आपके यहाँ पर डाइनिंग एरिया सेट हो जाएगा। और डाइनिंग एरिया और किचन ये सब हमने ओपन रखा है। ओके, और ये आपका फर्स्ट बेडरूम हो जाएगा। फर्स्ट बेडरूम जितने भी है वो लगभग सब सिमिलर हैं, एक दो बेडरूम एक दो चीज़ चेंज होगी, बाकी पूरे सिमिलर हैं। बाकी आपको पूरा प्लान मिल जाएगा इसमें कि आपको रूम कितने हैं।
और रूम के साइज़ सब सेम है। ये रेंट के हिसाब से भी आप देख सकते हो, बहुत अच्छा प्लान है। और आपका अगर हॉस्टल के हिसाब से देख रहे हो, वो भी बहुत ज़बरदस्त, मतलब कि बहुत ज़बरदस्त प्लान होने वाला है हॉस्टल के हिसाब से। जैसे आप इसको रिलेट कर सकते हो इसको कि किस हिसाब से सेट होगा। और यहाँ पर आपका फर्स्ट बेडरूम, इसमें आपको बड़ी, इसमें आपको बड़ी वार्डरोब मिलती है। बाकी सब में वार्डरोब की साइज़ कम है, बाकी इसमें आपको वार्डरोब बहुत मस्त मिलती है। आपको यहाँ पर आपका शॉवर हो जाएगा, आपका डब्ल्यू सी हो जाएगा, ऐसे पूरा सेट हो जाएगा बाथरूम में। और आपका फर्स्ट बेडरूम आपने दिखा दिया। अभी हम चलते हैं अपने वापस सेकंड बेडरूम में। उससे पहले देख लेते हैं अपने किचन को। किचन को हमने ऊपर रखा है। किचन का जो फर्नीचर है वो हमने एल साइड में रखा है और किचन के पास में एक डोर रखा है जो अपने बाहर से बाहर पीछे की साइड में जाने के लिए ये पूरा एरिया इस टाइप से सेट किया है। और ये एरिया भी बहुत मस्त लग रहा है। और इसके पास में अपना सेकेंड बेडरूम हो जाएगा। सेकेंड बेडरूम में भी आपको अटैच बाथरूम मिल जाएंगे। ओके, अभी हम चलते हैं अपने सेकंड सेकेंड बेडरूम में। और सेकेंड बेडरूम आने के आपको इसमें दो विंडो मिल जाएंगे। इसमें जो हमने बेड रखा है वो गोवा के हिसाब से जैसे बेड होते हैं उस हिसाब से डिजाइन किए हैं। और साथ में आपका इसका अटैच बाथरूम है और विंडो है। और ये इसमें आपको विंडो वार्डरोब मिल जाएगा। वार्डरोब की साइज़ कम है। इसमें ये जो है ना कॉन्सेप्ट, ये वाला रूम, ये अपने बाकी जो रूम होंगे वो सब इसी टाइप से होंगे, उसमें ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं है, लगभग सब सिमिलर हैं। हॉस्टल हिसाब से अलग डिजाइन कर नहीं सकते, उनको लगभग सबको सेम बनाना पड़ता है इस हिसाब से। ओके, तो अभी हम चलते हैं अपने सेकंड बेडरूम की ओर। सेकंड बेडरूम इसके जस्ट पास वाला अपना सेकंड बेडरूम हो जाएगा। और ये पूरा प्लान इस टाइप से सेट होगा। अभी आपको ये प्लान अगर समझ में नहीं आता तो मैं आपको एंड में, इस वीडियो के एंड में मैं आपको इसका कट व्यू भी दिखा दूंगा, जिसमें आपको ये प्लान ऊपर से जब देखोगे ना आप, जब आपको इसका कट व्यू देखोगे आपको पूरा समझ में आ जाएगा। बट ऐसे आपको समझ में आ नहीं हो रहा होगा, पर कोई नहीं, आपको कट व्यू देखने के बाद आपको पूरा समझ में आ जाएगा। इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखें। वीडियो के एंड में मैं आपको इसका कट व्यू भी बताने वाला हूँ। और ये अपना सेकंड बेडरूम हो जाएगा। सेकंड बेडरूम में आपको बेड और अपना बाथरूम ये सब सेट हो जाएंगे। जैसे दूसरा वाला बेडरूम है उस टाइप से ही बेडरूम हमारे सबसे मिले वो तो सब सेम ही होंगे। ओके, और इसके पास ही हमने स्टेयरकेस रखा है अपने फर्स्ट फ्लोर पे जाने के लिए। अभी हम चलते हैं फटाफट फर्स्ट फ्लोर पे। यहाँ पर जो हम पिलर दिए हैं वो वुडन के दिए हैं और यहाँ से पूरा ओपन रखा है, इसलिए हिसाब से वो वुडन के सेट हो जाएंगे, जैसे गोवा में इसी टाइप से सेट होते हैं उस हिसाब से। और ये अपना ऊपर वाला हॉल हो जाएगा। यहाँ पर भी आपको यहाँ पर सोफा सेट हो जाएगा और आपको यहाँ पर आगे बालकनी मिल जाएगी। जो अपने नीचे पोर्च है उसके ऊपर आपको पूरी बालकनी सेट हो जाएगी। यहाँ पर हमने फेंसिंग डोर लगे हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हो बहुत ज़बरदस्त लग रहा है, पूरा ओपन हो सकता है ये डोर विंडो। और अभी हम चलते अपने फर्स्ट फ्लोर के फर्स्ट बेडरूम में, जो बालकनी जस्ट पास में है। इसमें आपको एक बालकनी मिल जाएगी और साथ में वही बेडरूम है जैसे नीचे वाले डिजाइन थे उसी टाइप से, और इसमें आपको आपका सेट हो जाएगा।
अपना विंडो भी सेट हो जाएगा और आपकी बालकनी भी सेट हो जाएगी। और इसमें भी आपको अटैच टॉयलेट मिल जाएंगे। और ये प्लान भी वही है। ओके, आपको प्लान समझ में आसानी हो रही होगी, बट अगर नहीं हो रही है तो कट व्यू देखेंगे, आपको उसको पूरा समझ आएगा। इसलिए वीडियो को पूरा देखें, मैं आपको कट व्यू बताऊंगा एंड में। तो अभी हम चलते हैं अपने सेकंड बेडरूम में। फर्स्ट बेडरूम अपना फर्स्ट फ्लोर का हो गया। इस पर आपको फर्स्ट फ्लोर पे फोर्थ बेडरूम मिलेंगे जो चारों दिशा में है ये। ओके, और अभी हम चलते हैं अपने सेकंड बेडरूम की ओर। सेकंड बेडरूम इसके जस्ट पास में है, जिस बेडरूम मतलब चारों दिशा में चार बेडरूम हो जाएंगे इस हिसाब से। और ये भी बेडरूम सिमिलर है, मतलब बेडरूम हमारे सब सिमिलर ही हैं। ओके, और इसमें भी आपको बालकनी मिल जाएगी और विंडो मिल जाएगा। और बालकनी को हमने जिस हिसाब से सेट किया उसे आप देख सकते हैं आप। ओके, ये अपना बाथरूम हो जाएगा। तो अभी हम चलते हैं अपने वापस बाहर की ओर। और, बाहर जो हमारे पास एरिया है, जो किचन के ऊपर वाला, वहाँ पे हमने किया है सोफा और टीवी यूनिट सेट। और ये अपना थर्ड बेडरूम हो जाएगा और फर्स्ट फ्लोर का। और इस टाइप से ये फर्स्ट फ्लोर को हमने पूरा एक्सप्लोर कर दिया। एक बेडरूम और है जो अभी हम देखने देखेंगे, जो इसके जस्ट पास में है। और ये अपना लास्ट बेडरूम, अभी हम ये हमारा लास्ट बेडरूम हो जाएगा। और ये लास्ट बेडरूम भी सिमिलर है, बट ये सारा प्लान आपको कैसा लगा। और ये हॉस्टल के हिसाब से भी देख सकते हैं आप, हॉस्टल के हिसाब से अच्छा प्लान है। ओके, और अभी हम चलते हैं, अभी आपको हम इसका जो रियल व्यू है वो दिखाएंगे। जैसा कि आप ये देख रहे हो, ये जो अपनी ये जो ओपन एरिया है ये मेरे को सबसे ज़बरदस्त लगा। इसके अंदर जो अपना स्टेयरकेस सेट हो जाएगा और जो ये तुलसी वाला जो एरिया है ये पूरा कितना मस्त लग रहा है। जैसे यहाँ से लेके अपने टॉप तक जाएंगे ना, जब तक ये पूरा मस्त लगेगा। जैसा कि आप देख रहे हो ये कितना ज़बरदस्त लग रहा है। और इस प्लान को जब आप देखोगे ना, वाक्य में आपको एहसास होगा वाक्य में कितने मस्त है। अब ये कट व्यू हो जाएगा। अब इसमें समझ पा रहे होंगे किस टाइप से हमने कुछ सेट क्या किया है। इसमें आपको कट व्यू में सब समझ में आ रहा होगा। ओके, तो अपना ये फर्स्ट फ्लोर का कट व्यू हो गया। और अभी हम अब चलते हैं अपने ग्राउंड फ्लोर के कट व्यू पे। ओके, कट ग्राउंड फ्लोर के कट व्यू में भी आपको ये सब समझ में आ रहा होगा कौन सी चीज़ कहाँ पे है। जैसे हमारा अपना पोर्च हो गया, फिर अपना लॉबी हो गया और बेडरूम और ये सब।
इस हिसाब से इस प्लान को डिज़ाइन किया है। ये प्लान आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप भी हमसे अपना वीडियो बनवाना चाहते हैं तो प्लीज़ व्हाट्सएप पर मैसेज कीजिए। आपकी जो भी प्लान है उसके बारे में अगर आप मैं भी बनाना चाहते हैं तो वो भी हम बनाते हैं, उसके लिए भी हमारे पास सिविल इंजीनियर है। अगर आप मेरे से वीडियो डिजाइन करवाना चाहते हैं इस टाइप का तो वो भी करवा सकते हैं। और इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। Bye bye friends. अगर आप जोधपुर स्टोन खरीदना चाहते हैं तो प्लीज़ सर्च कीजिए W W W dot Jodhpur stone dot in. यहाँ पर आपको हर टाइप के जोधपुर स्टोन मिल जाएंगे। आप यहाँ पर देख भी सकते हैं और बाय भी कर सकते हैं और जो ओनर है उनसे बात भी कर सकते हैं।